आप सभी मेरे दोस्तों को जय श्री कृष्णा। दोस्तों आप लोग कैसे हैं? गेस करते हैं कि आप लोग कुशल मंगल होंगे। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि सारी नई वीडियो आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को एक ताल के बारे में बताएंगे कि एक ताल किसे कहते हैं और एक ताल में कुल कितने मात्रा होते हैं, कितने ताली खाली होते हैं, कुल कितने विभाग होते हैं, ठेके का बोल क्या है। उसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक ताल का प्रयोग कौन कौन से गायन में किया जाता है, एक ताल के अंतर्गत क्या क्या बजाया जाता है वो दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा। और दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि एक ताल का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है और कौन कौन से लय में किया जाता है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। सबसे पहले आप ठेके का जो मेन बोल है वो सुनिए। बोल है धिन धिन धागे त्रिकट तू ना कत्ता धागे त्रिकट धीना। ये ठेके का मेन बोल है। तो आप अपने कॉपी पर यानी कि नोटबुक पर लिख लेंगे कि एक ताल में कुल बारह मात्रा होते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोग लिखेंगे एक ताल में कुल छः विभाग होते हैं। उसके बाद लिखेंगे ताली, तो एक पाँच नौ ग्यारह पर ताली होते हैं। और दोस्तों खाली आप लिखेंगे तीसरी और सातवीं मात्रा पर खाली होते हैं। आप इतना लिख लिए होंगे। एक बार मैं एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आप लोग कॉपी से मिला सके इस बोल को जो आप लिखे हैं। एक ताल में कुल बारह मात्रा होते हैं, कुल छः विभाग होते हैं। एक पाँच नौ ग्यारह पर ताली और तीसरी सातवीं मात्रा खाली होते हैं। तो गेस करते हैं कि दोस्तों आप लिख लिए होंगे। अब दोस्तों ठेके का जो मेन बोल है वो आप लिखिए। बोल है धिन धिन धागे तिरकिट तू ना कत्ता धागे तिरकिट धीना। प्रत्येक विभाग में दो दो बोल हैं। एक बार आप बोल को मिला लीजिए। बोल है धिन धिन धागे तिरकिट तू ना कत्ता धागे तिरकिट धी ना, ये बोल है। तो गेस करते हैं कि आप लिख लिए होंगे। सबसे पहले दोस्तों आप इस बोल को पहले बजाना सीख लीजिए कि कैसे बजाया जाता है, ठीक है। देखिए धिन जो बजाएंगे तो लो पर तीन और डगे पर के, इस दोनों को एक बार आघात करेंगे तो धिन शब्द की आवाज़ आएगी, ठीक है, धिन, ठीक है। तो ये बजाना आप सीख लिए धिन धिन। अब दोस्तों दो बार धिन धिन है तो धिन धिन, तो पहला धिन बजाएंगे इससे और सेकेंड जो धिन बजाएंगे इससे, ऐसे, ठीक है, धिन धिन, अदला बदली करते रहेंगे, पहले एक बार इससे एक बार इससे, ठीक है, धिन धिन, उसके बाद धा गे, गे इससे बजाएंगे, ठीक है, गे धा गे, चाटी पर ना और डगे पर घे, इस दोनों को एक बार आघात करेंगे तो धा और फर्स्ट फिंगर से गे, धिन धिन धागे त्रिकिट, त्रिकिट स्याही के बीच बीच ती र की ट, ऐसे धिन धिन धागे त्रिकिट तू ना, तू ना, स्याही पर तू और चाटी पर ना, ठीक है, तू ना, धिन धिन धागे त्रिकिट तू ना कत्ता कत। अब दोस्तों आप सोचते होंगे कि इसमें तो क और त भी है, तो दोस्तों इसे कहेंगे कत, कत, ठीक है, ये दोनों एक ही साथ है कत। और आप सोचते होंगे कि इसे क के की भी कहते हैं, हाँ दोस्तों इसे क भी कहेंगे, के भी कहेंगे, की भी कहेंगे, कत भी कहेंगे, ठीक है, तो कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ तक तो आप समझ लिए, धिन धिन धागे तू ना कत्ता, अब है धागे तिरकिट धीना, धागे तिरकिट धीना, ऐसे धिन धिन धागे तिरकिट तू ना कत्ता धागे तिरकिट धीना, ठीक है। तो अब इस बोल को आप सीख लिए, ठीक है, तो आप लोग इसका रियाज भी करेंगे, धिन धिन धागे तिरकिट तू ना कत्ता धागे तिरकिट धीना, ऐसे करके दोस्तों आप लोग रियाज करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों हम एक ताल पर चर्चा करते हैं। अब सबसे पहले आप ये जानिए कि एक ताल का प्रयोग कौन-कौन से गायन में किया जाता है। दोस्तों आधुनिक युग में ख्याल गायन, ख्याल गायन आप सुने होंगे, ख्याल गायन यदि आप नहीं जानते हैं तो यूट्यूब पर सर्च मारेंगे कि ख्याल गायन, तो आप वहाँ से सुन सकते हैं, ठीक है, मैं तो सुना नहीं सकता हूँ, तो आप वहाँ से ख्याल गायन सुन सकते हैं। तो दोस्तों आधुनिक युग में ख्याल गायन की लोकप्रियता में एक ताल काफ़ी प्रचलित है। ख्याल गायन के में इसका प्रयोग अधिकतर होता है, तो ये काफ़ी प्रचलित ताल है ख्याल, ख्याल अंग के गायन में, ठीक है। आधुनिक युग में ख्याल अंग की गायन में एक ताल काफ़ी प्रचलित है। और दोस्तों इस ताल का प्रयोग जो होता है वो कहाँ कहाँ किया जाता है वो पहले अब आप ये सुनिए कि एक ताल का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। दोस्तों एक ताल का प्रयोग तबले के तंत्र वादन, स्वतंत्र वादन इसमें किया जाता है, ठीक है। अब दोस्तों आप सोचते होंगे कि तंत्र वादन किसे कहते हैं, तो दोस्तों तार से जो बनी हुई वाद्य है, जैसे बीना हो गया, सितार हो गया, तो ये तार से बनी हुई वाद्य है।
और अनेक प्रकार के वाद्य हैं। तो दोस्तों उसके साथ उसे कहते हैं हम तंत्रवाद, तंत्रवादन यानी कि तार से बनी हुई वाद्य, तो उसके साथ किया जाता है। और स्वतंत्र वादन तो आप जानते ही हैं कि स्वतंत्र वादन किसे कहते हैं, ठीक है। तो तंत्रवादन तबले पर स्वतंत्र वादन में किया जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ तक तो कोई कन्फ्यूजन नहीं है। यदि आपको दोस्तों कोई सवाल हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपके सवाल का उत्तर दे सकूं, ठीक है। तो आप यहाँ तक समझ लिए। अब दोस्तों इस ताल के अंतर्गत मैंने बोला था कि इस ताल के अंतर्गत क्या-क्या बजाया जाता है। दोस्तों इस ताल के अंतर्गत बजाया जाता है पेशकार, कायदा, रेला, परन, टुकड़ा इत्यादि, ये सब बजाया जाता है, यानी कि ये स्वतंत्र वादन में बजाया जाता है। पेशकार, कायदा, रेला, परन, टुकड़ा, ये सब बजाया जाता है। तो दोस्तों अब तो आप यहाँ तक समझ लिए। अब दोस्तों एक ताल का जो मुख्य विशेषता, अब मैंने एक सवाल आपसे और मैंने बताया था आपको पहले बार कि एक ताल का प्रयोग कौन-कौन से लय में किया जाता है। तो दोस्तों एक ताल का जो प्रयोग है वो अधिकतर मध्य, अति विलंबित, मध्य और अति द्रुत लय में किया जाता है। कौन-कौन से लय में किया जाता है? मध्य, द्रुत और अति द्रुत लय में किया जाता है। अब दोस्तों आप तो सोचते होंगे कि चार ताल भी तो उसी प्रकार से है, चार ताल की मात्रा संख्या ताली खाली तो उसी प्रकार से है, आप ये भी सोचते होंगे। तो दोस्तों चार ताल का जो प्रयोग है वो पखावज पर किया जाता है। ये पखावज की ताल है और एक ताल जो ये तबले की ताल है। दोनों की मात्रा संख्या ताली खाली सब एक समान है, भिन्नता केवल बोल और प्रयोग विधि में है, ठीक है। तो इसी के साथ आप सभी को जय हिंद। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों कोई सवाल हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।